आप चाहे किसी भी फ्रेमवर्क में चले जाओ, किसी भी लाइब्रेरी को यूज़ कर लो, लेकिन होता क्या है, जो H T M L, C S S, JavaScript में लिखा हुआ कोड होता है वो एकदम आपके दिमाग में घुसता है कि भाई ये है H T M L, C S S styling कर रही है, JavaScript client side logic लिख रही है, हेड के अंदर मुझे डालना है टाइटल, हेड के अंदर मुझे ऐड करनी है सी एस एस। तो एक क्लैरिटी रहती है, एकदम क्लियर पिक्चर बन के रहती है हमारे दिमाग के अंदर। लेकिन कभी-कभी हम लोग ये चाहते हैं कि हम लोग अपने हेड के अंदर डाल दें कुछ चीज़ों को, बट हम होते Next.js के अंदर हैं। यार Next.js के अंदर तो पेजेस फोल्डर होता है जो कि रिएक्ट कंपोनेंट एक्सपोर्ट करता है, वहाँ पर मुझे हेड कैसे मिलेगा? वहाँ पर तो मैं सिंपली रिएक्ट कंपोनेंट लिख देता हूँ और वो मुझे एक्सपोर्ट होकर मिल जाता है। लेकिन Next.js ने आप लोगों को भी खुश रखने का इंतजाम किया हुआ है, क्योंकि Next.js प्रोवाइड करता है एक हेड कंपोनेंट जिसकी सहायता से आप लोग हेड के अंदर कोड इंजेक्ट कर सकते हो, आप टाइटल चेंज कर सकते हो किसी पेज का डायरेक्टली हेड के अंदर टाइटल टैग को चेंज करके नेक्स्ट के हेड कंपोनेंट की सहायता से। ये हेड कंपोनेंट Next.js के अंदर किसी भी एक पेज के लिए हेड टैग को डायरेक्टली एडिट करना हम लोगों के लिए आसान बनाता है। इससे हम होते तो Next.js की शक्तियों के अंदर हैं, लेकिन हमको वो good old H T M L, C S S और JavaScript वाली फील आती है, वो फील हमारे अंदर बरकरार रहती है। तो ये सारे काम कोड में किस तरह से करना है, चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में और मैं ये सारी की सारी चीज़ें आप लोगों को एक्सप्लेन करके बताता हूँ। Let's get started with this video. तो यार अगर आप लोग फॉलो कर रहे हो Next.js का कोर्स तो आप लोगों को पता होगा हम लोगों ने बनाया हंटिंग कोडर, जो कि काफ़ी धमाकेदार ब्लॉग बनने वाला है, लेट मी टेल you. लेकिन आज के इस वीडियो का मुद्दा है नेक्स्ट का हेड, क्या होता है next head. By the way एक चीज़ मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि मैंने क्या खोल दिया, मैं खोलना चाहता था ये वाला फोल्डर, शायद मैंने ये वाला फोल्डर खोला था, ओपन विद कोड, ओके। तो यही वाला फोल्डर मैंने खोल लिया है दोबारा से। मैं आप लोगों को ये बताना चाहता था कि जो सारा का सारा source code है वो एक गिटहब रिपोजिटरी पे मैं डाल दूंगा और उसको अपलोड कर दिया जाएगा गिटहब रिपोजिटरी पे। एक मिनट, मैं गिट लॉग करता हूँ। बाय द वे आपको गिट आने की ज़रूरत नहीं है, मैं जैसे जैसे ट्यूटोरियल्स आगे बढ़ते जा रहे हैं, ट्यूटोरियल फाइव, ट्यूटोरियल फाइव तक मैंने जो है डाल दिया कमिट। आप लोगों को गिट आने की ज़रूरत नहीं है, आता है तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है, बट इस कोर्स के लिए गिट आने की ज़रूरत नहीं है, लेट मी टेल यू. अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पर आप लोगों को नेक्स्ट हेड के बारे में बताऊंगा कि नेक्स्ट हेड क्या होता है, लेकिन उससे भी पहले मैं आप लोगों को यहाँ पर यार्न डेव लिखकर सर्वर चलाकर दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर हमारा सर्वर क्यों नहीं खुल रहा है, खुल गया, ठीक है। तो ये हमारा सर्वर खुल चुका है, ये हमने बनाया था। अब क्या करेंगे ना, अब मैं आपको नेक्स्ट हेड के बारे में बताता हूँ। अब यहाँ पर आप लोग देखो कि जो हमारी Next.js की स्टार्टर टेम्पलेट होती है उसके अंदर एक इंपोर्ट होता है, import head from next head, ठीक है। इसकी क्या ज़रूरत थी? अगर मुझे कोई चैलेंज दे कि यार इसको हटा दो, लो मैं कहूँगा ये लो भाई हटा दिया, मैं सेव मारूंगा, मुझे डेफिनेटली एक एरर देखने को मिलेगा आ, क्यों नहीं मिला एरर देखने को? आ, ये Head तो यूज़ हो रखा है, तो मैं जब रीस्टार्ट करूँगा सर्वर अपना तो एक एरर देखने को मुझे मिलेगा। आ, शायद मैं इसे खोलूँगा तो मिलेगा देखने को कि Head इज़ नॉट डिफाइंड, ठीक है। ये Head यूज़ कहाँ पर हो रहा है? लाइन नंबर एट पर जाते हैं, लाइन नंबर एट पर और देखते हैं यहाँ पर क्या किया जा रहा है इस Head के साथ। इस Head के अंदर टाइटल है और उसके अंदर हंटिंग कोडर है। अगर आपको एच टी एम एल आती है, जो कि आनी ही चाहिए यार, क्योंकि आप लोग फिर यहाँ पर क्या कर रहे हो अगर नहीं आती है तो। टाइटल के अंदर हमने हंटिंग कोडर डाला हुआ है। ये टाइटल हमारा पेज के यहाँ पर दिखाई पड़ रहा है, देख रहे हो यहाँ पर दिखाई पड़ रहा था, है नहीं था, क्योंकि अभी एरर आ गया है, ठीक है। तो यहाँ पर ये टाइटल देखने को मिल रहा था, मेटा डिस्क्रिप्शन देखने को मिल रहा था। एक मिनट के लिए रिवर्ट करूंगा और आप लोगों को दिखाऊंगा कि ये होने से क्या होगा। तो इसको रिलोड करूंगा और ये देखो राइट क्लिक करके व्यू पेज सोर्स करूंगा और यहाँ पर कंट्रोल एफ करके मेटा करूंगा तो आप लोग देखो कंटेंट इज इक्वल टू, एक minute, name is equal to description, content is equal to generated by create next app, और ये जो पूरा का पूरा हमारा title meta description content is equal to ये, ये पूरा का पूरा ऐसे आ गया, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि जो Head होता है एच टी एम एल का उसके अंदर कंटेंट इसने इंजेक्ट कर दिया है, ठीक है। तो कभी भी हमें Head टैग के अंदर, जो एच टी एम एल का Head टैग होता है, हमारे पेज का Head टैग होता है, उसके अंदर हमें इंजेक्ट करना है कुछ भी, हम Next का Head इस्तेमाल कर सकते हैं। क्या हम ये काम JavaScript से कर सकते थे? ऑब्वियसली कर सकते हैं, टाइटल को सेट किया जा सकता है। अगर आप लोग रिएक्ट से आते हैं तो आप लोग JavaScript से ही टाइटल सेट करते थे, लेकिन यहाँ पर Next.js एक कन्वीनियंस फंक्शन देता है, ठीक है। तो हमें इंपोर्ट करना होता है next head from next slash head. मुझे कोड लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ी क्योंकि Next Head ऑटोमेटिकली यूज़ किया जाता है हमारी Next.js की क्रिएट Next ऐप की जो हमारी टेम्पलेट होती है उसके द्वारा, ठीक है। वो बाय डिफ़ॉल्ट करता है इस्तेमाल इसका। अब यहाँ पर आप लोग देखो ये चीज़ और ये चीज़ हमारे H T M L head के अंदर जाएगी। और अगर आप लोग ये सोच रहे हो कि ये इतना कॉम्प्रेस्ड क्यों है, तो फॉर एस ई ओ रीजंस ये कॉम्प्रेस कर देता है। अब ये लाइन रैप को मैंने ऑन कर लिया तो ये कुछ इस तरह से दिखा रहा है, यानी कि यहाँ पर स्क्रॉल बार नहीं आ रहा है, हॉरिजॉन्टल वाला जो स्क्रॉल बार मुझे अभी देखने को मिल रहा था। तो चलो यार ये चीज़ तो आप लोगों को क्लियर हो गई कम से कम कि यहाँ पर हमारा जो Head टैग होता है उसके अंदर हमें कुछ भी इंजेक्ट करना है तो हम कर सकते हैं, ठीक है। ये तो एकदम क्लियर है सबको। अब होता क्या है, अब एक और कहानी आप लोग को सुनाता हूँ कि ये Head टैग तो ठीक है, ये तो आपको समझ में आ गया। अगर आप लोग चाहते हो, अगर आप लोग चाहते हो कि आपको External Scripts ऐड करनी है, लेट अस से हम लोग लगाना चाहते हैं गूगल एनालिटिक्स, मान लो हम लोग लगाना चाहते हैं सर्च कंसोल का कोड, मान लो हमें किसी ने भी कोड दिया, कहा कि यार ये JavaScript अपने इस वाले पेज पे डाल दो, तो मैं क्या करूँगा, तो मैं कैसे डालूंगा JavaScript कहीं भी अपने किसी भी पेज में। लेट अस से मैं यहाँ पर एक JavaScript डालना चाहता हूँ और वो JavaScript लेट अस से आ, कुछ भी करती है, I don't know मैं क्या करूँ, क्या करूँ, कहाँ पर डालूँ, पब्लिक में डालता हूँ एक JavaScript और S C dot J S के नाम से, और ये क्या करेगी, कंसोल डॉट लॉग हेलो करेगी, और कंसोल डॉट लॉग नहीं, अलर्ट करूँगा क्योंकि मैं बहुत लेज़ी हूँ यार। आ, मैं चाहता हूँ कि मुझे अलर्ट दिखाया जाए, मैं कंसोल वंसोल नहीं खोलने वाला, बहुत आलसी इंसान हूँ। अब देखो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर लिखूँगा Script S R C script, ठीक है। अब ये पता नहीं क्यों एमिट में चला नहीं पा रहा हूँ, उसकी, उसका भी रीज़न आपको बताऊँगा। Script S R C is equal to, और मैं यहाँ पर लिखूँगा slash S C dot J S, ठीक है।
और यहाँ पर Script आ गया। देखो अब मैं सेव करूँगा, खोलूँगा इसको, देखो हेलो, तो ये Script यहाँ पर मैं रन कर सकता हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैं Script ऐड कर सकता हूँ, जैसे कि आपने देखा ये S C dot J S run हो रही है यहाँ पर। जब S C dot J S हो रही है तो गूगल एड्स, गूगल एनालिटिक्स, कुछ भी हम लोग ऐड करेंगे, किसी भी तरह की JavaScript ऐड करेंगे वो भी रन होगी। मानते हो कि नहीं मानते हो, मानते नहीं मानते हो तो मानना पड़ेगा, ठीक है, तो होगी वो रन। अब अगर मैं चाहता हूँ कि मैं इस Script को लेट से लेजी लोड करूँ, क्योंकि यार देखो JavaScript कभी-कभी एग्जीक्यूशन थोड़ा हैवी हो जाता है, कभी-कभी दिक्कत क्या होती है JavaScript को रन करने में कि बहुत ज़्यादा टाइम ले लेती है वो, और उसकी वजह से आपका पेज स्लो हो जाता है। तो आप ये चाहोगे नहीं कि किसी थर्ड पार्टी छोटी मोटी एनालिटिक्स यूज़ करने के चक्कर में आपका पूरा पेज ही स्लो हो गया। पहले तो आपके यूज़र्स हैं ना, आप चाहोगे कि आप अपने यूज़र्स को पहले रखो। आपका यूज़र अगर अच्छी तरह से सर्विस ले पा रहा है आपकी वेबसाइट की या फिर कंटेंट को कंज्यूम कर पा रहा है, वो सबसे बड़ी चीज़ होती है। तो क्या होता है, Next.js में एक Script Component होता है, ठीक है, जो कि हम लोग इंपोर्ट कर सकते हैं from next slash script, next slash script, ठीक है। और ये Script Component कुछ इस तरह से काम करता है। मैं Script को कुछ इस तरह से लिखूंगा, ठीक है, और यहाँ पर Script जो है उप्स, कुछ इस तरह से मैं यहाँ पर मैं कुछ इस तरह से लिखूंगा और इसके अंदर मैं जो है JavaScript लिख सकता हूँ, लिखूंगा S R C is equal to और S slash S C dot J S, ठीक है। ये मैं आप लोग को दिखाता हूँ, ठीक है। और इसको मैं फिर यहाँ से हटा दूंगा। अब मैं सेव करूंगा तो देखो अभी भी वही हो रहा है जो पहले हो रहा था। तो यहाँ पर बदला क्या, Script component component next J S, उसके बाद भी गलती लिख दी स्पेलिंग मैंने, कोई बात नहीं। अब यहाँ पर देखो Next Script कुछ इस तरह से इंपोर्ट किया जा सकता है। ये Script Component की डॉक्यूमेंटेशन है, ठीक है, ऑफिशियल। और यहाँ पर आप लोग देखोगे कुछ इस तरह से Script Component को यूज़ किया जा सकता है। अब देखो यहाँ पर इन्होंने इसके कुछ एट्रीब्यूट्स के बारे में बताया है। स्ट्रैटेजी, स्ट्रैटेजी क्या है? स्ट्रैटेजी हो सकती है लेजी लोड, यानी कि जब खाली टाइम बचेगा, जब सारे काम निपट चुके हैं उसके बाद लोड होगी आपकी script. Most of the cases में आप लोग ये यूज़ करना चाहोगे। Before interactive load before the page is interactive, after interactive load immediately after the page becomes interactive. तो ये बाय डिफॉल्ट होता है, देखो ब्रैकेट में लिखा हुआ है। तो मैं strategy is equal to lazy load लगाऊंगा अगर, तो जब मेरा पूरा का पूरा डॉक्यूमेंट जो है वो रेंडर हो जाएगा अच्छी तरह से, उसके बाद ये Script जो है लोड होगी, ठीक है। अभी यहाँ पर ये चीज़ आपको पता नहीं चलेगी S C dot J S में, लेकिन बिलीव मी, बिलीव मी, अगर आप लोग ऐड करोगे कोई थर्ड पार्टी Script, वो आपके पेज को कभी-कभी स्लो बना देती है, क्योंकि थर्ड पार्टी Script को आपसे कोई मतलब नहीं है। आपका पेज फास्ट हो रहा है, स्लो हो रहा है, उन्हें कोई मतलब नहीं है। मैं, मैं आपको बता रहा हूँ, कोई भी मतलब नहीं है। वो बस ये चाहते हैं कि आप उनकी सर्विस यूज़ करें। अगर आप कहेंगे कि यार ये Script स्लो है, तो वो कहेंगे भाई लेजी लोड कर लो। अब कैसे करो वो नहीं बताएंगे आपको। प्लेन एंड सिंपल JavaScript से भी ये चीज़ की जा सकती है, बट मैं आपको बता रहा हूँ कि Next.js के अंदर ये काम आप इस तरह से बड़े आराम से कर सकते हो। तो भाई हम तो जो है लेजी लोडिंग करने वाले हैं, ठीक है, Script की। हम लेजी हैं और लेजी लोडिंग करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर लेजी ऑन लोड मैंने स्ट्रैटेजी यूज़ कर ली। इसके बारे में और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं, आप लोग यहाँ पर देख सकते हो।
इनलाइन स्क्रिप्ट्स कैसे लिखनी है, और फिर उसके बाद देख रहे हो यहाँ पर कुछ इस तरह से इनलाइन स्क्रिप्ट भी लिखी जा सकती है, यानी कि अगर आप लोग को वहीं के वहीं कुछ लिखना है तो लिख दो, ठीक है, Script tag के अंदर, Head के अंदर मत डाल देना, Head के अंदर मत डालना Script कभी भी, Script टैग का इस्तेमाल करो, ठीक है। Dangerously set inner H T M L एक प्रॉपर्टी होती है, उसके बारे में आगे देखेंगे, ठीक है, अभी के लिए बहुत ज़्यादा हो जाएगा, बट सब कुछ उपलब्ध होता है यहाँ पर। डॉक्यूमेंटेशन अभी आपको समझ में नहीं आएगी अगर आप लोग एक बिगिनर हो, लेकिन जब आप थोड़े बहुत इंटरमीडिएट कहीं ना कहीं एडवांस लेवल की तरफ जाने लगोगे तब आप इसको पढ़ोगे और आपको समझ में आएगा ये क्या कह रही है। आपको पता चलेगा Next.js Script Component ये is an extension of HTML script. अब किसी को पता ही नहीं HTML script tag क्या होता है तो वो कहेगा यार ये क्या, ये क्या लिख दिया, ठीक है, समझ रहे हो मेरी बात को मैं क्या कह रहा हूँ। यहाँ पर आते हैं वापस से अपने कोड के अंदर और आप देखो यहाँ पर script S R C is equal to ये लिखा, strategy is equal to lazy on load लिखा, और ये जो है Script हमारी काम करेगी। मैं इसको रिलोड करके दिखाता हूँ आप लोग को, ठीक है। यहाँ पर देखो हेलो, और ये यहाँ पर काम करेगी। और हमने यहाँ पर Head को भी अच्छी तरह से कॉन्फ़िगर कर लिया, Script को भी कॉन्फ़िगर कर लिया। इमेज के बारे में हम लोग देखेंगे आने वाले वीडियोस में, बट अभी के लिए आई होप कि Head सबको समझ में आ गया किस तरह से लिखना है। अब मेटा एक कीवर्ड भी होता है, ठीक है, meta name is equal to keywords, और यहाँ पर आप लिख सकते हो नेक्स्ट, नेक्स्ट ब्लॉग, ठीक है, हंटिंग कोडर, मैं नेक्स्ट ब्लॉग नहीं लिखूंगा, हंटिंग कोडर ब्लॉग लिखूंगा, हंटिंग कोडर और Next.js लिख दूंगा, ठीक है, सेव करूंगा। और यहाँ पर अगर मैं आप इसको रिलोड करूँ तो आप लोग देखना यहाँ पर मैं लाइन रैप कर देता हूँ ताकि ये पूरा का पूरा दिखे मुझे। लाइन रैप समझ रहे होगे ना आप, देखो आप समझ गए होगे अगर पहले नहीं समझ रहे थे। ये स्क्रॉल बार नहीं दिखेगा, ये पूरा रैप करके यहाँ पर दिखा देगा मुझे, ठीक है। तो आई होप कि ये सब क्लियर है, सबको दिख रहा है कि हमारे कीवर्ड्स किसी को, हाँ ये देखो meta name is equal to keyword यहाँ पर आ गया। तो कोई भी चीज़ अगर आप लोग डायरेक्टली इंजेक्ट करना चाहते हो Head के अंदर, अपनी HTML page के Head के अंदर, तो इसकी सहायता से कर सकते हो, ठीक है। तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही यार। Next.js की जो हमारी Playlist है उसको ज़रूर एक्सेस कर लेना आप लोग। और, अ, मैं यहाँ पर सारी की सारी चीज़ें आप लोगों के लिए आसान बनाने के लिए पूरी की पूरी कोशिश कर रहा हूँ अपनी। आई होप कि मैं बना पा रहा हूँ, आई होप कि आपको पसंद आ रहा है। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.